हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू गीतकिनु डॉट कॉम में आपका स्वागत है आज हम बनाने जारे मोती चूर के लड्डू वैसे तो मोती चूर के लड्डू बनाने के लिए हलवाई वाला जहारा चाहिए होता है तो वो तो हमें हमारे घर पे नहीं मिलेगा पर मैंने उसकी असानी से बन जाते है इसे बनाने से पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप प्लीज उसे सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करने के बाद आपको एक बैल आइकन दिखेगा जिसे आपको ज़रूर क्लिक करना है जिसे कि मेरी आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुचे और आप मेरी आने वाली वीडियो को सबसे पहले देख पाएं तो आएए बनाना शुरू करते हैं मोती चूर के लड़ू मोती चूर के लड़ू बनाने के लिए हमें चाहिए एक कप बेसन या फिर 200 ग्राम और मैंने यहाँ पर सवा कप चीनी ली है करीब 200 ग्राम वन टेबल स्पून रिफाइंड ओयल ये मैंने पिस्ता लिया है गार्निश करने के लिए इसे बारिक-बारिक काट लिया है और मैंने लिया है ओरेंज रेड कलर इस तरह का बाजार में इसली मिल जाता है मैंने एक चुटकी लेकर उसे पानी में घोल लिया है इस तरीके से और हमें चाहिए एक जारा जो की मोती चूर के लड़ू बनाने के लिए हलवाई यूज करते हैं पर क्योंकि वह इसली हमारे घर पर अवेलेबल नहीं होता है वह नहीं मिलता है तो मैंने यहां पर एक दूसरी चीज का यूज किया है यह देखिए इस तरह का यह जो बॉक्स है वह बाजार में इसली मिल जाता है और इसमें मैंने आप देख सकते हैं छोटे-छोटे कोई ह watt इसमें में इस तरह का शोटे-छोटे करने यह देखिए इस तरीके से मैं आपको पास से दिखा देती हूं इस तरीके मैंने छोटे-छोटे-चोटे चेथ कर लिए है इसमें अगर आपके पास यह नहीं है इसमें भी आप इसी तरीके से छोटे-छोटे छेद कर सकते हैं एक-एक सेंटिमीटर के दूरी पर और आप इसे भी यूज़ कर सकते हैं मोती चूर के लड़ू बनाने के लिए अब हम बूंदी बनाने के लिए बैटर तयार करेंगे उसके लिए बाउल में हम बेशन एड़ करेंगे ओइल एड़ करेंगे थोड़ा सा कलर एड़ करेंगे थोड़ा-थोड़ा पानी एड़ करेंगे और घोल तयार करेंगे हमें पतलाग भोल तयार करना है बिल्कुल भी लंच नहीं होने चाहिए इसमें मैं थोड़ा सा कलर और डालूंगे मुझे कम लग रहा है मैं आपको दिखा देती हूं कि इस तरह का घोल चाहिए हमें यह देखिए इस तरह का पतला घोल चाहिए इसमें लंप्स नहीं होने चाहिए अभी इसके इससे हमें और फेटना पड़ेगा क्योंकि अभी इसमें मोटे मोटे टुकड़े दिखाई दे रहें पर इस तरह का पतला घोल तयार करना है तो हमें इसे और फेट लेते हैं ताकि इसमें बिल्कुल भी लंप्स ना रहें और मुझे एक कप बेशन में आधा कप पानी लगा है हमें बुंदी बनाने के लिए मीडियम होट ओयल चाहिए बहुत जादा तेल गरम नहीं होना चाहिए नहीं तो हमारी बुंदी जल जाएगी अगर आपका तेल तेज गरम है तो आप गैस को धीमा कर दें तो सबसे पहले हम थोड़ा से बेटर डाल कर चेक करेंगे कि हमारा तेल गरम हुआ है या नहीं यह देखे हमारा तेल गरम हो चुका है अब हम बुंदी बनाना स्टार्ट करेंगे तो यह हम बॉक्स लेंगे बुंदी को हमें 30 सेकेंड से जादा नहीं रखना है और में हम जली अली निकाल लेंगे तो मैं यह बैटर डाल देती हूँ और इसे हलके हाथ से हिलाएंगे आप देख सकते हैं यह बुंदी गिंदी स्टार्ट हो गई है इसे हमें इस तरीके से हिलाना है अब हम बुंदी को निकाल लेंगे बहुत जादा देन नहीं रखना है यह देखे हमारी बुंदी बन गई है तो हम इसे हाथ के हाथ निकालते रहेंगे इस तरीके से चन्मी में ताकि इसका एक्स्ट्रो ऑइल निकल जाए इसी तरीके से हमें सारी बुंदी तयार करनी है हमें इसका एक्स्ट्रो ऑइल निकाल कर इसे टीशू पेपर पर या अकबार पर फेलाना है ताकि इसका सारा तेल निकल जाए हम बाकी की बुंदी भी बना लेते है यह देखिए मैंने सारी बुंदी तयार कर ली है और बहुत अच्छी बुंदी बनी है कुछ जो बुंदी होती है वो थोड़ी लंबी बन जाती है पर आप देख सकते हैं यह देखिए कितनी छोटी छोटी बुंदी बनी है जितने बड़े आप छेत करेंगे उसी साफ से बुंदी बनेगी तो कुछ ऐसे बड़े बड़े आ जाते हैं कोई दिक्कत नहीं है और आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है बुंदी बनाते टाइम जैसे कि हमने यह जो कंटेनर लिया था आपको हर बार इसे साफ करना है बुंदी डालने से पहले पहले आप इसे क्लीन कर लें और फिर बुंदी डालना स्टार्ट करें नहीं तो आपकी बुंदी बड़ी बनेगी और तेल आपका तेज गरम होना चाहिए तेल अगर ठंडा होगा तो भी बुंदी अच्छी नहीं बनेगी और बुंदी को आपको सि से जादा फ्राइ नहीं करना है और आप फटा फटा से निकालते जाए और इस तरह की छन्नी में आपको बूंदी रखनी है ताकि जो एक्सेस ओयल है वो नीचे बरतन में चला जाए मैंने इसके नीचे एक बरतन रखा हुआ है अब इसको मैं किसी अखबार पी या टीशू प मैंने यहां पर 500 ग्राम के करीब ली है और मैं इसमें हाफ कप पानी डालूंगी वो है 125 अमेल के करीब अब इसे हम पका लेंगे जब तक कि चीनी हमारी घुलना जाए इसे हमें बहुत गाढ़ा नहीं करना है सिफ चीनी घुलने तक पकाना है तो इसे पकने देते हैं यह द और बुंदी को हमें लगातार चलाना है जब तक कि हमारी बुंदी बिल्कुल ड्राए ना हो जाए यह सारी जो चाशनी है वो एब्सॉर्ब ना कर ले तो मैंने गैस को हाई फ्लेम पे रखा है और इसे हम लगातार चलाते रहेंगे जब तक कि हमारी बुंदी बिल्कुल ड्राए ना हो जाए लड्डू बनाने के लिए हमें इसी तरीके से इसे लगातार चलाना है हाई फ्लेम पे यह देखें बुंदी ने करीब करीब सारी चाशनी अब्सॉर्ब कर ली है अब हम गैस बंद कर देंगे और इस मिक्स्चर को किसी बड़े बरतन में फैला देंगे ताकि यह जल्दी से ठंडा हो जाए और हमें पूरा ठंडा नहीं करना है इसे गुंगुना होने तक ठंडा करना है उसके बाद हम लड़ू बनाएंगे यह देखें अब इससे हम निकाल लेते हैं यह देखें हमारा लड़ू का मिक्स्चर ठंडा हो गया है अभी थोड़ा सा गुनगुना है गरम है जैसे यह ठंडा होगा यह बिल्कुश सैट हो जाएगा तो अभी यह थोड़ा सा को गीला लगेगा तो हम लड़ू बनाना स्टार्ट कर लेते हैं क्योंकि मैं इसे इसली हैंडल कर पारी हूं तो हम लड़ू बना लेते हैं यह देखें यह हमारा लड़ू तयार है इसी तरीके से हम बागी के लड़ू तयार कर लेंगे यह अभी गरम है इसलिए थोड़ा स सेट हो जाएगा यह देखिए हमारे मोती चूर के लड़ू बिल्कुल तयार हो गया है सर्फ करने के लिए आप इससे भगवान का भोग भी लगा सकते हैं आज कल गणेश चतुर्थी चल रही है तो आप गणेश जी को भोग लगाए यह उनको बहुत ही अच्छे लगते हैं खाने में बहुत ही टेस्टी बनते हैं बनाना भी बहुत असान है तो अगर आपको मेरे यह वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें